सभी प्यारे बच्चों को सुप्रभात। कैसे हैं आप? और मैं Rupnarayan Sharma, resonance PCCP division Hindi faculty. और प्यारे बच्चों, आज आपको लेकर चलता हूँ क्लास एट्थ क्लास, जो हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी की है, वसंत भाग तीन। तो हम उसी का जो पहला अध्याय है, जिसका नाम लाख की चूड़ियाँ आपके सामने है, तो आज हम इस कहानी को पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले आपको ये याद होना चाहिए कि इसके लेखक कौन हैं। तो प्यारे बच्चों, इसके लेखक कामता नाथ जी हैं। दूसरा आपको याद होना चाहिए कि किसके जीवन से जुड़ी हुई, तो लेखक के बचपन की यादें, एक संस्मरण हम कह सकते हैं यादों के बचपन में किस तरह से बचपन बीता, किस तरह से आ, सीखने को मिला। तो चलते अपन लाख की चूड़ियाँ। तो पाठ का विस्तार देखिए आप कि सारे गांव में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था। अब बदलू कौन है, तो इसको समझने के लिए आपको ये समझना पड़ेगा कि यहाँ पर लेखक जब छोटा था तो गर्मी की छुट्टियाँ लगती, तो जैसे आप भी नाना मामा के यहाँ पर जाते हो तो बदलू भी आ, तो बदलू के बदलू भी क्या कौन था, उसके मम्मी के मामा के गांव का। तो गर्मी की छुट्टियां जैसे लगती, लेखक भी नाना मामा के यहाँ पर जाया करता था और वहाँ पर उसकी मुलाकात बदलू से होती थी। बदलू से ही क्यों होती थी, परिवार के सभी सदस्यों भी से भी होती थी, लेकिन बदलू क्या करता था, एक मनिहार जाति का था। कौन सी जाति? मनिहार। मनिहार जाति के लोग क्या करते हैं, चूड़ियाँ बनाते हैं। तो बदलू चूड़ियाँ बनाया करता था, जो लाख बच जाती थी तो उसकी गोलियां बना करके रंग बिरंगी लेखक के लिए देता था। अब जहाँ पर गोलियां मिलती बच्चों का मन मोह लेती है, हाँ, तो बच्चों को वही अच्छे लगने लगती है। तो देखते हैं उसी से संबंधित कहानी है कि सारे गांव में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था। अब क्यों लगता था ये भी बताया, क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर लाख की गोलियां बना करके देता था। मुझे अपने मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहां से लौटता था तो मेरे पास ढेर सारी गोलियां होती थी, बिल्कुल रंग बिरंगी गोलियां जो किसी भी बच्चे का मन मोह ले। वैसे तो मेरे मामा के गांव का होने के कारण मुझे बदलू को क्या कहना चाहिए था, बदलू मामा, लेकिन नहीं, चाहिए था, परंतु उसे मैं बदलू मामा न कहकर के बदलू काका कहा करता था। क्यों कहा करता था? क्योंकि गांव के सारे बच्चे बदलू को बदलू काका के नाम से पुकारते थे। क्योंकि जैसे कि गांव के सभी बच्चे उसे कहा करते थे। बदलू का मकान कुछ ऊंचे भिंडे पर बना था। मकान के सामने बड़ा सा सहन था जिसमें एक पुराना नीम का वृक्ष लगा था। उसी के नीचे बैठकर के बदलू अपना काम किया करता था। बगल में भट्टी दहकती रहती जिसमें वह लाख पिघलाया करता था। सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती थी जिस पर लाख से मुलायम होने के बाद उस सलाख के समान पतला करके चूड़ियों का आकार देता रहता था। आपने भी देखा होगा लाख के हाँ गर्म करने पर एक लिक्विड हो जाती है, फिर उसको ठंडा किया जाता है, फिर जिस आकृति जिस शेप में हम उसको देना चाहे उस शेप में हम दे सकते हैं। पास में चार छह विभिन्न प्रकार के बेलनुमा मुंगेरियां रहती थी। मुंगेरियां क्या होती है? एक ऊपर से पतला और फिर मोटा होता हुआ डंडा रहता था जिसको मुंगेरी बोलते हैं। वो क्या काम करता है, जैसे हाथ किसी के मोटे होते हैं, किसी के बारीक होते हैं, तो जिस शेप की आप चूड़ी बनाओ बनाओ उसी शेप की चूड़ी उस मुंगेरी के माध्यम से बना सकते हैं। रखी रहती थी जो आगे से कुछ पतली और पीछे से मोटी होती। लाख का आकार देकर वह उन्हें मुंगेरों पर चढ़ाकर गोल और चिकना बना था। और अब एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियां बना चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता था। बदलू यह कार्य सदा एक मचिए पर बैठकर के किया करता था जो बहुत ही पुरानी थी। बगल में ही उसका हुक्का रखा रहता जिससे वह बीच बीच में पीता रहता। गांव में मेरा दोपहर का समय अधिकतर बदलू के पास बीतता। वह मुझे लल्ला कहा करता। मेरे पहुंचते ही मेरे लिए तुरंत एक मचिया मंगा देता। मैं घंटों बैठे बैठे उसे इस प्रकार चूड़ियां बनाते देखता रहता। लगभग रोज ही वह चार छह जोड़ी चूड़ियां बनाता। पूरा जोड़ा बना लेने पर वह उसे बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता, मानो बेलन न होकर के क्या हो बच्चों, किसी नववधु की कलाई हो। आगे चलें। बदलू मनिहार था। मनिहार एक जाति है, आपने भी पढ़ा हो सुना हो कि भगवान कृष्ण ने भी हाँ मनिहार जाति के बनकर के चूड़ियां बेची थी। भजन सुना है आपने कि मनिहारी का वेश बनाया, ओ श्याम चूड़ी बेचने आया। मनिहार जाति के लोग क्या करते हैं? चूड़ियां बेचते हैं। चूड़ियां बनाना उनका पैतृक पेशा था। पैतृक पेशा, दादा परदादा भी चूड़ियां बनाया करते थे, पिताजी भी चूड़ियां बनाते, बेटा भी चूड़ियां बना रहा है, उनका बेटा भी चूड़ियां बना रहा है। यानी सदियों से आ रही जो व्यवसाय जिसको चुना जाता है उसको पैतृक पेशा कहा जाता है। और वास्तव में वह बहुत ही सुंदर चूड़ियां बनाता था। उसकी बनाई हुई चूड़ियों की खपत भी बहुत थी। उस गांव में तो सभी स्त्रियां उसके बनाई हुई चूड़ियां ही पहनती थी। आसपास के गांव के लोग भी उससे चूड़ियां ले जाते थे, परंतु वह कभी भी चूड़ियों को पैसे से बेचता न था। क्यों? उसका अभी तक वस्तु विनिमय, बॉटल सिस्टम, यानी एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु का आदान प्रदान वस्तु विनिमय कहलाता है। जैसे आज आप ग्रामीण अंचलों में चले जाओ, गेहूं से सब्जी ले लेते हैं, गेहूं से फल ले लेते हैं, यानी एक वस्तु दो और दूसरी वस्तु लो। वस्तु विनिमय का तरीका था और लोग अनाज के बदले उससे चूड़ियां ले जाते थे। बदलू स्वभाव से बहुत सीधा था। मैंने कभी भी उसे किसी से झगड़ते नहीं देखा। हाँ, शादी विवाह के अवसर पर वह अवश्य जिद पकड़ पकड़ जाता था, क्योंकि जीवन भर चाहे कोई उससे मुफ्त चूड़ियां ले जाए, परंतु विवाह के अवसर पर वह सारी कसर निकाल लेता था। आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व ही और होता है। मुझे याद है कि मेरे मामा के यहाँ पर किसी लड़की के विवाह पर जरा सी बात पर बिगड़ गया था और फिर उसको मनाने में लोहे लग गए। लोहे लगने का मुहावरे का अर्थ काफी मुश्किल लोगों का सामना करना। विवाह में इसी जोड़े का मूल्य इतना बढ़ जाता था कि उसके लिए उसकी घरवाली को सारे वस्त्र मिलते, ढेरों सारा अनाज मिलता, अरे उसको अपने लिए पगड़ी मिलती और रुपए मिलते सो अलग। यदि संसार में बदलू को किसी बात से चिढ़ थी तो किससे थी? कांच की चूड़ियों से थी। यदि किसी भी स्त्री के हाथों में उसे कांच की चूड़ियां दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कूद उठता और कभी कभी तो दो चार बातें भी सुना देता। मुझसे तो वह घंटों बातें किया करता, कभी मेरी पढ़ाई के बारे में पूछता, कभी मेरे घर बार के बारे में और कभी यूं ही शहर के जीवन के बारे में। मैं उससे कहता कि शहर में सब कांच की चूड़ियां पहनते हैं, तो वह उत्तर देता कि शहर की बात और है लल्ला, वहां तो सभी कुछ होता है। वहां तो औरतें अपने मर्द का हाथ पकड़कर सड़कों पर घूमती भी है और फिर उनकी कलाइयां नाजुक होती है ना, लाख की चूड़ियां पहनने की तो मौत ना आ जाएगी। कौन कहा करता? बदलू। आगे चले बच्चों, कभी कभी बदलू मेरी अच्छी खासी खातिर भी करता। बच्चा ही तो है, भगवान का रूप होता है बच्चा।
जिन दिनों उसकी गाय के दूध होता तो वह सदा मेरे लिए मलाई बचा कर रखता। आम की फ़सल में तो मैं रोज ही उसके यहाँ से दो चार आम खा आता, परंतु इन सब बातों के अतिरिक्त जिस कारण वह मुझे अच्छा लगता था, वह था लगभग रोज ही वह मेरे लिए दो चार गोलियाँ बना करके देता था। मैं बहुधा हर गर्मी की छुट्टियों में, यानी अधिकतर गर्मियों की छुट्टियों में अपने मामा के यहाँ चला जाता और एक आध महीने रहकर स्कूल खुलने के समय वापस आ जाता। परंतु दो तीन बार ही मैं अपने मामा के यहाँ पर गया हूँगा कि तभी मेरे पिता का एक दूसरे शहर में बदली हो गई और एक लंबी अवधि तक मैं अपने मामा के गाँव न जा सका। तब लगभग आठ दस वर्ष के बाद जब मैं वहाँ गया तो इतना बड़ा हो चुका था कि ला के गोलियों में मेरी रुचि नहीं रह गई थी। अतः गाँव के होते हुए भी कई दिन तक मुझे बदलू का ध्यान न आया। इसी बीच मैंने देखा कि गाँव में लगभग सभी स्त्रियाँ कांच की चूड़ियाँ पहने हैं। विरले बहुत कम के हाथों में लाख की चूड़ियाँ देखी, तब एक दिन सहसा मुझे बदलू का ध्यान हो आया। बात यह हुई कि बरसात में मेरे मामा की छोटी सी लड़की आँगन में फिसल करके गिर गिर पड़ी और उसके हाथ की कांच की चूड़ियाँ टूटकर उसकी कलाई में घुस गई और उससे खून बहने लगा। मेरे मामा उस समय घर पर न थे, मुझे ही उसकी मरहम पट्टी करनी पड़ी। तभी सहसा सहसा यानी होता है अचानक मुझे बदलू का ध्यान आया और मैंने सोचा कि उससे मिलाऊं। अतः शाम को मैं घूमते घूमते उसके घर चला गया। बदलू वहीं चबूतरे पर नीम के के नीचे एक खाट पर लेटा था। नमस्ते बदलू काका, मैंने कहा। नमस्ते भैया, उसने मेरी तरह नमस्ते का उत्तर दिया और उठकर खाट पर बैठ गया। परंतु उसने मुझे पहचाना नहीं और देर तक मेरी निहार, मुझे निहारता रहा। मैं हूँ जनार्दन। तो लेखक का बचपन का नाम क्या था? जनार्दन। आपके पास गोलियाँ बनाकर ले जाता था। मैंने अपना परिचय दिया। बदलू भी चुप रहा। मानो वह स्मृति पटल स्मृति पटल का मतलब होता है पुरानी यादों को कि कब की बात है, जब मैं चूड़ियाँ बनाया करता था, अब तो चूड़ियाँ बनाता नहीं, यानी दस पाँच साल पहले के अतीत के अतीत के, अतीत यानी भूतकाल को याद करने लगा कि कब की बात हो सकती है, ये छोटा था, मैं चूड़ियाँ बनाया करता था नीम पेड़ के नीचे, आज लाख को पिघलाया करता था, गोलियाँ बनाया करता था, उतार रहा हो और तब वह एकदम बोल पड़ा, आओ आओ लल्ला, बैठो। बहुत दिन बाद बहुत दिन बाद गांव आए। हाँ, इधर आना ही ना हो सका काका, मैंने चारपाई पर बैठते हुए उत्तर दिया। कुछ देर फिर कुछ देर फिर शांति रही। मैंने इधर उधर दृष्टि दौड़ाई, न तो मुझे उसकी मचिया नजर आई और न ही भट्टी नजर आई। यानी इससे मत क्या पता चलता है कि उसने अपना काम बंद कर दिया। बंद क्यों कर दिया, क्या कारण रहा है? देखो आप, आजकल काम नहीं करते काका? मैंने पूछा। नहीं लल्ला, काम तो कई साल से बंद है। मेरी बनाई हुई चूड़ियां कौन पूछे, तब तो गांव-गांव में कांच का प्रचार हो गया है। वह कुछ देर चुप रहा, फिर बोला कि मशीनी युग है ना लल्ला, आजकल सब काम मशीनों से होते हैं, खेत भी मशीनों से जोते जाते हैं और फिर जो सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है लाख में कहाँ संभव। लेकिन कांच बड़ा खतरनाक होता है, बड़ी जल्दी टूट जाता है। मैंने कहा, नाजुक तो फिर होता ही है लल्ला। कहते कहते उसे कांसी आ गई और वह देर तक कांसता रहा। मुझे लगा कि उसे दमा है। अवस्था के साथ साथ उसका शरीर ढल चुका था। उसके उसके हाथों पर और माथे पर नसें उभर आई थी। जाने कैसे उसने शंका को भांप लिया और बोला कि अस्थमा नहीं है मुझे, फसली कांसी है। यह महीने दो महीने से आ रही है, दस पंद्रह दिन में ठीक हो जाएगी। मैं चुप रहा। मुझे लगा कि उसके अंदर कोई बहुत बड़ी व्यथा छिपी है। व्यथा यानी दुख के जीवन में जो परंपरागत सदियों से जो रोजगार चले आए हैं, मशीनी युग के कारण कितनों के रोजगार, लघु उद्योग करने वाले कितनों के रोजगार छिन गए। मैं देर तक सोचता रहा कि इस मशीनी युग ने कितनों के हाथ काट दिए। कुछ देर फिर शांति रही, जो मुझे अच्छी नहीं लगी। आम की फसल अब कैसी है काका? कुछ देर पश्चात मैंने बात का विषय बदलते हुए पूछा। अच्छी है लल्ला, बहुत अच्छी। उसने लहक कर उत्तर दिया और अंदर अपनी बेटी को आवाज दी, अरे रज्जो, लल्ला के लिए आम ले आओ। फिर मेरी ओर मुखातिब, मेरी ओर मुंह करके बोला, माफ करना लल्ला, तुम्हें आम खिलाना भूल गया। नहीं नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए। किसने खाए? लेखक ने। वाह वाह, बिना आम खाए कैसे जाने दूंगा तुमको। मैं चुप हो गया। मुझे वे दिन याद हो आए जब वो मेरे लिए मलाई बचा करके रखता था। गाय तो अच्छी है ना काका? मैंने पूछा। गाय कहाँ लल्ला, दो साल हुए बेच दी, कहाँ से खिलाता। यानी खिलाने के लिए भी तो चारा चाहिए, चारे के लिए पैसा चाहिए, पैसा है नहीं।
इतने में रज्जो उसकी बेटी अंदर से एक डलिया में ढेर से आम ले आई। यह तो बहुत है काका, इतने कहाँ खा पाऊँगा? मैंने कहा, वाह वाह, वह हंस पड़ा। शहरी ठहरे ना, मैं तुम्हारी उम्र का था तो इसके चौगुने आम एक बखत बखत यानी बार में खा जाता था। आप लोगों की बात और है। मैंने उत्तर दिया अच्छा बेटी, लल्ला को चार पाँच आम छांट कर दो, सिंदूरी वाले देना जिसपे लाल लाल यानी पके हुए आम। देखो लल्ला कैसी कैसे हैं, इसी साल यह पेड़ तैयार हुआ है। रज्जो ने चार पाँच आम अंजुली लेकर मेरी ओर बढ़ाए। आम लेने के लिए मैंने हाथ बढ़ाया तो मेरी निगाह उस एक क्षण के लिए उसकी कलाई पर ठिठक गई। गोरी गोरी कलाइयों पर लाख की चूड़ियाँ बहुत फब रही थी। फबने का मतलब जच रही थी। बदलू ने मेरी दृष्टि देख ली और बोल पड़ा, यह आखिरी जोड़ा बनाया था जमींदार की, जमींदार साहब की बेटी के विवाह पर। दस आने पैसे मुझे दे रहे थे, मैंने जोड़ा नहीं दिया, कहा शहर से ले आओ। मैंने आम ले लिए और खाकर थोड़ी देर पश्चात चला आया। मुझे प्रसन्नता हुई कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी। उसका व्यक्तित्व कांच जैसा न था कि आसानी से टूट जाए। प्यारे बच्चों, लेखक कौन है इसके? कामतानाथ, जिनका बचपन का नाम क्या था? जनार्दन। अब इसके, इनके क्वेश्चन आंसर की ओर अपन बढ़ते हैं कि हमें आते हैं नहीं आते। देखो क्वेश्चन नंबर एक, लेखक का बदलू को पसंद करने का मुख्य कारण क्या था? लेखक का बदलू को पसंद करने का मुख्य कारण था कि बदलू लेखक को रंग बिरंगी लाख की गोलियाँ बना करके दिया करता था। हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू, लेखक को किसकी मरहम पट्टी करनी पड़ी? मामा की लड़की की। मामा की लड़की की, ये अभी पढ़ा था अपन ने। तीसरा, शहर के जीवन के बारे में पूछने पर लेखक ने बदलू को क्या बताया? बदलू को क्या बताया कि शहर की बातें और है, हाँ वहाँ तो सब कुछ होता है जो यहाँ गाँव में नहीं होता, यानी मर्द औरतें मर्दों का हाथ पकड़ करके चला करती है। क्वेश्चन नंबर फोर, लेखक की रुचि गोलियों में कब और क्यों नहीं रही? जब लेखक बड़ा हो गया, उनके पिताजी का ट्रांसफर दूसरी जगह हो गया और लेखक पढ़ने में व्यस्त रहा, तब उसकी गोलियाँ, गोलियों में बिल्कुल भी रुचि नहीं रही।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, शादी विवाह के अवसर पर बदलू कैसे जीत पकड़ लेता था और उसे किस प्रकार खुश किया जाता? शादी विवाह के समय जब वो कोई सुहाग का जोड़ा बनाया करता तो वह उसके मुंह मांगे दाम, अपने लिए कपड़े कपड़े, पगड़ी, पत्नी के लिए साड़ी और ढेर सारा अनाज लिया करता था और वह जब उसको कोई भी पूरा करते तो वह खुश हो जाया करता था। बिल्कुल हो जाएगा बच्चों। आगे चले अपन, अब ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन भी देख लेते हैं। वो तो सब्जेक्टिव थे, अब ऑब्जेक्टिव पे चलते हैं कि लेखक को बदलू अच्छा क्यों लगता था? मिठाई खिलाने के कारण नहीं, खिलौने के कारण नहीं, घूमने के कारण नहीं, लाख की गोलियों के कारण अच्छा लगता था। क्वेश्चन नंबर टू, बदलू अपना काम किस वृक्ष के नीचे बैठ करके किया करता था? पीपल, बबूल, उपयुक्त सभी नहीं, नीम के पेड़ के वृक्ष के नीचे बैठ करके किया करता था। क्वेश्चन नंबर तीन, बदलू लेखक की खातिरदारी कैसे करता था? दूध पिलाकर नहीं, दही पिलाकर नहीं, मलाई खिलाकर। बिल्कुल हो जाएगा। समझ में आ रहा है आपको ये? आगे चलें। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, बदलू का पैतृक पेशा क्या था? मनिहार, लकड़हार, गोनहार, सुनार। मनिहार, मनिहार यानी चूड़ियां बनाने वाले। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, लाख की चूड़ियां कहानी के लेखक कौन है बच्चों? कामता नाथ, कामता प्रसाद कंफ्यूज वाले हैं, ध्यान रखना, बी ऑप्शन सही है इसका। आगे चलें, आगे चलें, NCERT के क्वेश्चन भी अपन देख सकते हैं इसमें। NCERT ने यहाँ पर क्वेश्चन दिए हैं, देखो आप कि बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से क्यों जाता था और बदलू को बदलू मामा न कहकर बदलू काका क्यों कहा करता था? कि लेखक अपने मामा के गांव चाव से गर्मियों की छुट्टियों में जाया करता था क्योंकि वहाँ पर वह बदलू ए, एक बदलू व्यक्ति था, मनिहार था, जो लेखक को गोलियां बनाया बना करके दिया करता था। सारे गांव के बच्चे बदलू को बदलू काका कहा करते थे, लेकिन वास्तव में लेखक के वह मामा थे, लेकिन गांव के बच्चे कहने के साथ साथ वह भी बदलू मामा को न, बदलू को मामा न कह करके बदलू काका कहा करता था। प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू, वस्तु विनिमय क्या है? एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु का आदान प्रदान वस्तु विनिमय कहलाता है। विनिमय का प्रचलन पद्धति प्राचीन काल में जब सिक्के नहीं चला करते थे तो व्यक्ति अपनी जरूरतों को वस्तु के बदले वस्तु देकर ही पूरा किया करते थे और उसी पद्धति को वस्तु विनिमय पद्धति कहा गया है। क्वेश्चन नंबर तीन, मशीनी युग के मैंने कितनों के हाथ काट दिए, इस पंक्ति का क्या व्यथा छिपी हुई है कि लघु उद्योग करने वाले लोग जो छोटे छोटे उद्योग करके, काम करके अपने परिवार का पालन किया करते थे, मशीन युग होने के कारण आज वह बेरोजगार हो चुके हैं, उनके पास कुछ भी खाने को शेष नहीं है। तो आज उनकी बेरोजगारी की समस्या की जो व्यथा है, ये कहानी उसकी ओर संकेत भी करती है। आगे चलें बच्चों, क्वेश्चन नंबर चार, बदलू के मन में ऐसी कौन सी व्यथा है जो लेखक से छिपी न रह सकी? कौन सी है कि रोजगार छिन जाने के कारण आज उनके पास रोजगार नहीं है। मचिया पर पड़े पड़े उनको जी, जीवन भर जिसने समाज की सेवा की, वृद्धावस्था में आज समाज उनके काम नहीं आ रहा है, उनको पसली खांसी हो चुकी है, फिर भी समाज का ऐसे लघु उद्योग करने वालों पर कोई ध्यान किसी प्रकार का नहीं है। मशीनी युग से बदलू के जीवन में क्या प्रभाव पड़ा? मशीनी युग से गांव की सारी औरतें लाख की चूड़ियों की जगह कांच की चूड़ियां पहनने लगी, जिससे बदलू का रोजगार है वह छिन जाता है और उसके घर की आर्थिक स्थिति बिल्कुल कमज़ोर हो जाती है। यहाँ तक कि गाय को पालने के लिए चारे की व्यवस्था वो नहीं कर पाता और परिवार संकटग्रस्त हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, लाख की चूड़ियाँ, लाख की वस्तुओं का निर्माण भारत में किन किन, ये तो हटाओ, ये कोई जरूरी नहीं, चूड़ियों के अतिरिक्त बहुत सारी जगह पे होता है, है ना। तो प्यारे बच्चों, आपको ये पाठ कैसा लगा? हमने पाठ पूरा पढ़ा, लेखक के बारे में जाना, NCERT के प्रश्न पढ़े और ऑब्जेक्टिव पढ़े, सब्जेक्टिव पढ़े, resonance के द्वारा जो हमने बनाए तैयार किए गए हैं प्रश्न, ऐसे प्रश्न आपने पढ़े। तो आज इस टॉपिक को हम यहीं पर विराम देते हैं। सभी प्यारे बच्चों को बहुत-बहुत धन्यवाद। धन्यवाद बच्चों।